Hello viewers and learners, welcome आप सभी का HUNAR ACADEMY INK में। और आज हम Tally Prime में Data Path जो होता है उसको कैसे चेंज करते हैं ये हम सीखेंगे। तो लास्ट वीडियो में हमने सीखा था किस तरीके से टैली सॉफ्टवेयर डाउनलोड किया जाता है, इंस्टॉल किया जाता है, बेसिक फीचर्स के बारे में। अब आज हम देखेंगे, हमने Tally.ERP9 भी डाउनलोड किया था, लेकिन जब हमने Tally.ERP9 download किया था तो उसी समय यहाँ पे हम work in education mode select करेंगे। आप अल्ट प्लस डब्ल्यू भी की प्रेस डायरेक्ट कर सकते हैं, सेलेक्ट करेंगे। देखो अभी कोई कंपनी क्रिएट नहीं है, तो हमने डी ड्राइव में Tally Prime टी नाम से फोल्डर, एक फोल्डर बनाया था, उसके अंदर हमारा Tally Prime था, और Tally.ERP9 dot T नाम से एक फोल्डर बनाया जिसके अंदर हमारा Tally.ERP9 software है। तो इसका जो डाटा हम क्रिएट करेंगे, कंपनी क्रिएट करेंगे, तो सब, अ, डी ड्राइव में Tally.ERP9 folder के अंदर ही जाएँगी। लेकिन जो प्राइम वाला हमारा कंपनी है, ये प्राइम वाला सॉफ्टवेयर है टी का, तो उसमें क्या है कि जो पुराना Data Path है वो उसने ले लिया। तो ये प्रॉब्लम कई बार आती है, तो इसको हम कैसे चेंज कर सकते हैं वो हम देखते हैं। ये कई बार क्या होता है कि सी ड्राइव में सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन सी ड्राइव में ही हमारा डाटा सेव होता है, तो हमें डाटा सी के अलावा दूसरी ड्राइव में सेव करना चाहिए, क्योंकि जब हम कंप्यूटर फॉर्मेट करते हैं तो सबसे पहले सी ड्राइव को ही फॉर्मेट किया जाता है, तो आपका जो डाटा है वो लॉस हो सकता है। तो डाटा बहुत प्रीशियस है, उसे सेव रखने के लिए हमें Data Path चेंज करना बहुत जरूरी है। तो work in education mode, migration मैं आपको बताऊंगा आगे जाके कि माइग्रेशन कैसे करते हैं। देखो तो ये हमारा पुराना, अ, डाटा है, ये इसमें आ रहा है, ठीक है। लेकिन हम क्या चाहते हैं, इसका Data Path चेंज करना चाह रहे हैं, तो हम सॉफ्टवेयर को बंद कर लेते हैं। और सॉफ्टवेयर को बंद करने के बाद सॉफ्टवेयर जो हमारा आइकन है उसका, उस पर राइट क्लिक करेंगे, प्रॉपर्टीज में जाएंगे, प्रॉपर्टीज में जाके ओपन फाइल लोकेशन पे क्लिक करेंगे। ओपन फाइल लोकेशन पे क्लिक करने के बाद देखो आप ये टैली, कॉन्फ़िगरेशन की फाइल मिलेगी, यहाँ पे लिखा हुआ कॉन्फ़िगरेशन सेटिंग, इस पे हम क्लिक करेंगे। इसमें हम चेक करेंगे डाटा। देखो ये Data Path आ रहा, तो Data Path अभी क्या आ रहा, ये आ रहा। हमें इसको चेंज करना है, हम इसको क्या करना चाहते हैं, देखो तो Tally Prime तो है ही, तो इसको हटा देते हैं इतना, डी कॉलन स्लैश, उसके बाद Tally Prime, फिर T E, then slash then data, ठीक है। ये डाटा नाम से फोल्डर Tally Prime के, अ, फोल्डर के अंदर क्रिएट कर रही है। अगर आपके पास क्रिएट नहीं है तो आप क्रिएट करना पड़ेगा, राइट क्लिक करके आप उसको क्रिएट कर सकते हैं। फिलहाल ये खाली है तो सेव कर लेते हैं। अब क्या होगा, इसी फोल्डर के अंदर डाटा भी सेव होगा। बंद कर दिया फाइल को मैंने, ये नोटपैड की फाइल है, दोबारा एक बार चेक कर लिया, ठीक है, परफेक्ट। अब हम ओपन करते हैं।
अब हम ओपन करके देखते हैं Tally Prime, तो हमारा Data Path वो होगा जो हम चाहते थे, ठीक है। Tally Prime डी ड्राइव में वर्क इन एजुकेशन मोड, देखिए तो ये Data Path हमारा ये न्यू वाला सेट हो गया। अब जो भी हम कंपनी क्रिएट करेंगे, वर्किंग करेंगे, वो सब इसी में करेंगे। इसीलिए मैंने अलग दो फोल्डर बनाए थे ताकि मुझे जो मेरा वर्किंग डाटा वो डिस्टर्ब नहीं हो। और T E Tally R P nine और टी ई प्राइम, इसमें हम दोनों में वर्किंग सीखेंगे आगे वाले वीडियो में। तो इस वीडियो में हमने सीखा कि Tally Prime का Data Path, इसी तरीके से आप Tally.ERP9 का भी Data Path चेंज कर सकते हैं, सिंपल तरीका है। Thank you for watching this video.